तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में। तो यार आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि यार Redmi Note 8 में आपको बहुत सारे बग्स देखने को मिले हैं MIUI 12.0.1.0 की अपडेट के बाद। पर दोस्तों आपको मालूम ही होगा यार इसमें android 10 थी और यार बग आ ही जाते हैं नई अपडेट्स में। जो भी MIUI 12 की नई अपडेट्स आई हैं, पहली अपडेट, उन सभी में यार बग जो है वो पाए गए हैं। तो यहाँ पर यार आपको बहुत ही जल्द एक नई अपडेट देखने को मिलेगी जिसमें यार काफ़ी सारे बग्स फिक्स किए जाएंगे। तो यार सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो में देने वाला हूं, तो यार वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को एक लाइक देकर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है Redmi Note 8। तो अगर मैं यहाँ पर सेटिंग्स में जाता हूँ और यहाँ पर अब my device में जाता हूँ तो यहाँ पर मैंने चाइना का जो सेकंड अपडेट है MIUI 12.0.3.0 की स्टेबल रोम की अपडेट को जो है वो अपडेट किया हुआ है। तो दोस्तों ये जो है वो सेकंड अपडेट वहाँ पर आई है, इसमें काफ़ी कुछ चेंज हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल सेंटर लेआउट जो है आप लैंडस्केप में कर सकते हैं, सिस्टम में जो है कुछ सिक्योरिटी पैच को नवंबर का किया गया है और कुछ फिक्सेस यहाँ पर किए गए हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप किसी भी यहाँ पर लैंडस्केप मोड में हैं तो अगर आप यहाँ पर जाकर अब लैंडस्केप में अपना कंट्रोल सेंटर लाते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार का नज़र आता है। तो यार काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। अभी भी यार यहाँ पर ये जो डेटा यूसेज का ऑप्शन हमें इंडिया में अभी देखने को नहीं मिलेगा, पर दोस्तों जो लेआउट है उसे चेंज कर दिया गया है। तो यहाँ पर यार आपको गैलरी में भी कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगी, मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। तो अगर आप गैलरी में जाते हैं तो यहाँ पर गैलरी में जाने के बाद आप अगर किसी भी पिक्चर में जाते हैं, जैसे कि ये है, अगर आप एडिट में जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ और स्काई मोड की ऑप्शंस अब देखने को मिलेंगी। पहले भी थोड़ी बहुत आ चुकी हैं, अब और नहीं आई हैं। मुझे पता नहीं है कौन कौन सी नई है, पर जब आएंगी इंडिया में तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो कुछ यहाँ पर स्काई की जो है वो नए फिल्टर्स आपको देखने को मिलेंगे। जनरल परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छा किया जाएगा। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी कर दी गई है और यहाँ पर बैटरी भी काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रही है। तो मेरे को कोई इशू यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा। मैं 2 दिन से ये फ़ोन को जो है इसी अपडेट से यूज़ कर रहा हूँ, तो यार कोई भी इशू यहाँ पर मेरे को देखने को नहीं मिला है बैटरी में भी। तो दोस्तों यार यहाँ पर ये जो अपडेट है अभी सिर्फ चाइना में ही आई है, तो आपको मालूम है सारी अपडेट्स वहीं पे बनती हैं, उसके बाद ही इंडिया में आती हैं। तो यार हमें जो है कम से कम यहाँ पर 10-15 दिन का तो वेट करना पड़ेगा, पर मिडिल ऑफ दिसंबर हमें ये अपडेट जो है वो इंडिया में देखने को मिल सकती है। इंडिया में MIUI 12.0.2.0 की भी हो सकती है, क्योंकि थोड़ा बहुत गैप आ जाता है कभी कभार वर्जन नंबर में।
तो आप सभी के काफ़ी सारे कमेंट आते हैं कि यार जेस्चर्स के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी भी जो नेविगेशन जेस्चर्स हैं, नेविगेशन बार है, वो यहाँ पर नहीं आई है। ये सारे पुराने ही हैं, कुछ भी यहाँ पर नया नहीं है। पर परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छा किया गया है। और यहाँ पर ये जो ऐप वोल्ट है ये भी अभी नहीं आने वाली इंडिया में। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस को है जो काफ़ी अच्छा किया जाएगा। लैंडस्केप मोड में आपको कंट्रोल सेंटर मिल जाएगा, बैटरी ठीक कर दी जाएगी और यहाँ पर एनिमेशन को मोर स्मूथ कर दिया जाएगा। तो दोस्तों रैम मैनेजमेंट भी यहाँ पर ठीक की जाएगी। तो यार ये जो अपडेट होगी इसमें सभी बग्स फिक्स किए जाएंगे, बैटरी से लेकर परफॉर्मेंस तक। तो यार होपफुली ये अपडेट जो है हमें मिडल ऑफ दिसंबर के महीने में देखने को मिलेगी। तो यार ये सारी इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको यहाँ पर Redmi Note 8 के बारे में। तो यार आज के लिए बस इतना ही।